नमस्कार, वेलकम बैक। तो आज हम stroke या लकवा के बारे में बात करेंगे। जैसे पहले हमने बात किया था कि stroke जो है, जिसको हम लकवा बोलते हैं या पैरालाइटिक जो अटैक है, दो प्रकार का होता है। एक तो ब्रेन में क्लॉट जाने की वजह से होता है, जिसकी वजह से धमनी बंद हो जाता है, और दूसरा है कि ब्रेन के नसें फट जाता है और ब्रेन में Bleeding हो जाता है। तो आज जो हम ब्रेन में जो Bleeding होता है उसके बारे में बात करेंगे। सो ब्रेन में जो Bleeding नस फटने की वजह से जो stroke होता है और जिसकी वजह से हाथों में या पाँव में कमज़ोरी आ जाता है या बेहोशी हो जाता है, ये करीब करीब मान के चलिए 20 टू 30% पेशेंट का जो ओवरऑल 100 में 20 टू 30% पेशेंट का जो stroke है ये Bleeding की वजह से होता है। सो, इस तरह का जो ब्रेन में Bleeding होता है जिसकी वजह से stroke हो जाता है, इसका मुख्य कारण देखेंगे तो जैसे हम बोल सकते हैं किसी को ब्लड प्रेशर्स बढ़ जाता है सडनली, ब्लड प्रेशर बढ़ने की वजह से ब्रेन में इस तरह का Bleeding हो सकता है। या उसके अलावा बाकी कारण है जैसे एबनॉर्मल कुछ कनेक्शंस है नसों की, जिसको या एबनॉर्मल नसों की गुच्छा है, जिसको हम मेडिकल टर्म में आर्टरीवेनस मालफॉर्मेशन या एवी फिस्टुलस बोलते हैं। और एक कॉमन कारण जो है वो है कि एन्यूरिज्म या नसों में एक प्रकार का गुब्बारे बन जाना और वो गुब्बारे फटने की वजह से जो Bleeding होता है, जिसको हम सब एराक्नॉइड हेमोरेज बोलते हैं। तो आज हम ज़्यादातर सब एराक्नॉइड हेमोरेज के बारे में बात करेंगे, उसको ट्रीटमेंट क्या है, उसको ट्रीटमेंट ना करे तो क्या है, और उसका इलाज के बारे में बात करेंगे। जो सब एराक्नॉइड हेमोरेज जो होता है ये प्राइमरीली किसी को चोट लग जाए, कोई accident हो जाए, सर में चोट लग जाए, उसके वजह से भी सब एराक्नॉइड हेमोरेज हो सकता है। लेकिन ये कारण हटा दें, मतलब किसी को चोट ना लगे और खुद ब खुद किसी को ब्रेन में Bleeding हो गया है और सब एराक्नॉइड हेमोरेज हुआ है, तो उसका मुख्य कारण है कि ये इस प्रकार का नसों में कहीं पे गुब्बारे बन गया। जैसे ये अभी ये चित्र में दिखाई दे रहा है आपको, ये नसें होता है और उसके अंदर एक गुब्बारे बन गया है, और ये गुब्बारे जो है बहुत आम आदमी को भी रह सकता है। सो ऑन एवरेज मान के चलिए कि 5 टू 10% पॉपुलेशन में इस तरह का गुब्बारे मिल सकता है। और ये गुब्बारे जो है कोई भी कारण के वजह से, एग्जैक्ट कारण अभी भी हमें पता नहीं है, कोई भी कारण के वजह से किसी भी समय फट सकता है। जब ये फटते हैं तो ब्रेन में Bleeding होता है। उसका लक्षण क्या होता है? उसका लक्षण ये होता है कि आदमी पहले पूरा ठीक रहता है और फटक से उसको बहुत ज़्यादा सर में दर्द होता है, बहुत ही ज़्यादा, मतलब इस तरह बोलते हैं कि मेरे ज़िंदगी में ये पहली बार इतना ज़्यादा दर्द हो रहा है, और साथ में उल्टी भी होता है, और सर दर्द, उल्टी के साथ साथ कभी-कभी बेहोशी भी हो जाता है या दौरे भी पड़ जाते हैं और उसके बाद उनके हाथों में या पाँव में कमज़ोरी आ सकते हैं। तो इस तरह का जो गुब्बारे हैं, जो नसों नसों में जो गुब्बारे बन जाते हैं, उसको उसमें रप्चर होने का रिस्क रहता है। डिपेंड करता है कि वो कौन सा लोकेशन पे है और किस तरह का मॉर्फोलॉजी है, साइज़ कैसा है, देखने में कैसा है, उसके ऊपर डिपेंड करके उनका रिस्क हमें पता चलता है कि ये अभी फटने वाला है या बाद में फटने वाला है। तो इस तरह का जैसे Bleeding होता है, जिसको सबएरेक्नॉइड हेमोरेज बोलते हैं, ये Bleeding जो होता है हमारे ब्रेन के टिश्यू में नहीं होता एक्चुअली। ये हमारे ब्रेन के जो सराउंडिंग जो एक स्पेस है, हमारे ब्रेन एक प्रकार का पानी का एक लेयर के ऊपर फ्लोट करता है, तो उसी में ये Bleeding होता है। और ये जब Bleeding होता है तो चारों तरफ फैल जाता है। ये जैसे मान के चलिए एक बाल्टिंग है और उसमें आपने एक दो बूंद आपने कोई कलर डाल दिया तो सभी जगह पे फैल जाएगा। इस तरह यहाँ ये Bleeding जैसे ब्रेन में होता है, वो पानी का थैली में होता है तो वो सराउंडिंग सभी जगह पे फैल जाता है और इसी को सबएरेक्नॉइड हेमोरेज बोलते हैं।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल TheHealthcareToday और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
अब ये आता है कि इसका इलाज क्या है और इसको कैसे हम अवॉइड कर सकते हैं। देखिए, अवॉइड जो करने वाला जो बात है, जैसे मैंने पहले बताया, सबएरेक्नॉइड हेमोरेज कोई गुब्बारे फटने की वजह से होता है, तो इसमें आपके तरफ से कुछ करने लायक तो मैं बोलना मुश्किल होगा, क्योंकि एक प्रकार का हार्ड लक होता है कि किसी किसी को इस तरह का गुब्बारे बनता है और वो गुब्बारे एक दिन में नहीं बनते हैं, वो धीरे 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 ब्रेन में एक गुब्बारे बनते जाता है जिसको हमें पता भी नहीं चलता है, हमें कोई तकलीफ भी नहीं होता है ऐसे यूजुअली। बट किसी किसी को पकड़ लीजिए इस तरह का हेडेक होता है या अलग से कभी बेहोशी हुआ है तो उसका जांच और इलाज करना चाहिए, या एमआरआई या सीटी स्कैन करे तो हमें शायद पता चले कि अंदर में ब्रेन में इस तरह का गुब्बारे हैं और जो रिस्क है कि वो बाद में फट सकता है और जो कि जानलेवा हो सकता है। तो ये जो Bleeding है ये कितना सीवियर है, कितना खतरनाक है, जो डाटा, जो साइंटिफिक जो डाटा जो है ऑलरेडी वर्ल्ड वाइड सारा दुनिया में ये पब्लिश्ड हुआ है, उससे हमें ये पता चला है कि इस तरह का जो Bleeding है ये काफ़ी खतरनाक जनक हो सकता है और विदाउट ट्रीटमेंट ये इस प्रकार का Bleeding से अराउंड फिफ्टी, फोर्टी, फिफ्टी परसेंट आदमी को मतलब जानलेवा होता है और बाकी जो अराउंड थर्टी फोर्टी या फिफ्टी परसेंट जो पेशेंट्स हैं जिनको इस तरह का Bleeding है या उनको ना इलाज किया जाए तो उनको सिग्निफिकेंट डेफिसिट आ सकता है। डेफिसिट मतलब हाथों में पाँव में परमानेंटली कमजोरी आ जाना, पैरालाइसिक होके रहना, इस तरह का चीज़ रह सकते हैं, है ना। तो उनका इलाज क्या है? सो आजकल जो एडवांस टेक्नोलॉजी है, उस एडवांस टेक्नोलॉजी से हमें काफ़ी इफेक्टिव ट्रीटमेंट कर सकते हैं और उससे कंप्लीट रिकवरी पॉसिबल है। ग्रॉसली देखें मोटे तरीके पे हमें इस तरीका का जो गुब्बारे हैं ब्रेन में होता है उसका दो प्रकार का ट्रीटमेंट होता है। एक तो है कि ओपन ब्रेन सर्जरी, जैसे आप पूरा अंदर ओपन करके अंदर जाइए और उस गुब्बारे को आप क्लिप लगा सकते हैं, जहाँ पे Bleeding हुआ तो उसको क्लिपिंग लगा दीजिए, उसको बोलते हैं सर्जिकल क्लिपिंग। दूसरा है हम जैसे एंजियोग्राफी करते हैं, बोलते हैं ना हार्ट का एंजियोग्राफी किया या ब्रेन का एंजियोग्राफी किया, तो उसमें हम टू या थ्री मिलीमीटर्स का एक इंसिशन लगाते हैं आइदर ग्रॉइन में या हाथों में, और उसी two to three millimetre incision से हम ब्रेन में छोटे छोटे कैथेटर लेके ब्रेन तक पहुंच जाते हैं और उसी कैथेटर से उसी गुब्बारे में जाके उसमें हम कुछ प्लेटिनम बेस्ड धातु जैसे कॉइल्स होते हैं वहाँ पे हम डाल देते हैं और वो उसको सील कर देते हैं। देखिए प्राइमरी हमारा ट्रीटमेंट यही रहेगा कि जो गुब्बारे हैं जो वहाँ पे फट गया है उसको हमें सील करना है जैसे कि वो दोबारा ना फटे। तो उसका ट्रीटमेंट एक तो है हम कि ओपन सर्जरी करके क्लिपिंग है, या दूसरा जो एडवांस टेक्नोलॉजी से है कि आपको ओपन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल आदमी हम इधर से अंदर अंदर से जाके ब्रेन में पहुंच जाए और उसको सील करें। कैसे करेंगे? जैसे आइदर यूजिंग कॉयल और नहीं तो अलग से कोई हम डिवाइस यूज़ कर है जो कि काफ़ी एडवांस्ड है और काफ़ी इफेक्टिव है, वो वहाँ पे जाके उसको सील किया जाता है और उसके बाद बाकी सारा ट्रीटमेंट के साथ इनके कंप्लीट रिकवरी होने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा होता है। तो मेरा ये मानना है कि इस तरह का किसी को भी Bleeding होता है या बहुत ज़्यादा सरदर्द हुआ, उसके बाद बेहोशी हो गया या हाथों पाँव में कमज़ोरी आ गया और कहीं पे पकड़ लीजिए बाहर में सीटी स्कैन किया है और उससे पता चला ये Bleeding है, तो इसका इलाज है और आप सही सेंटर में जाएंगे जहाँ पे इस तरह का गुब्बारे या एन्यूरिज्म का ट्रीटमेंट अवेलेबल है, तो वहाँ पे ज़रूर जाइए और उसका ट्रीटमेंट लीजिए, क्योंकि इस ट्रीटमेंट के साथ आपका कंप्लीट रिकवरी का चांसेस काफ़ी बढ़ जाता है। सो ये वीडियो आपको पसंद आया या इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस है तो आप क्वेश्चंस पुट करिए, रिमार्क्स में क्वेश्चन डालिए, उसका हम जवाब देंगे। और इसके वीडियो को लाइक करने ना भूलें। हम रखें आपका ख्याल।